हेलो फ्रेंद्स विल्कम बैक टू रेसिपीस कॉर्णर उम्मीद करती हूँ पीछली रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होंगी दिबारा से मैं आपके साथ एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ चाउमीन की चिकन चाउमीन की या चुके नूडल्स की जो भी आप बोलते हों तो इस रेसिपी को एक मैंने मैदे वाले नूडल्स में नहीं बलके वीट वाले नूडल्स लिये है थोड़ा हेल्दी वे मैंने इसको प्रिपैर्ड किया है जो के बहुत ही टेस्टी और डिलिशिस बनने वाला है तो सबसे पहले चिकन को मैंने लिया है लगभग 400 के ग्रा मैं जिन जिन गाली का पेस्ट ए ait किया है, वन टेबल स्पून, रेड चीली पैस्ट रेड चीली पाउडर एंड ड्ätteए लिए घ्टे शून उडली में है श्वाबं को एड़ली है व्यां करकर देंगे сложा हे तो क्रूइं से कॉइफ थे मैं जिक्सैखन पर और यहाँ पर मैं मैं थोड़ा सा नर्वस हो रही थी क्योंकि काफे दिन के बाद वीडियो शूट कर रही हूँ तो बस यही हो रहा था तो यहाँ पर मैंने तीन एग ले लिये है और इनके मैंने गिरा दिये थे वह सारे मैंने निकाल लिये है शेल को अब इसमें एड किया है सॉल्ट और रेच चिली पाउडर मैंने एड किया है तूटी स्पून के करीब ताकि एग थोड़ा सा स्पाइसी उसमें अच्छा लगेगा क्योंकि मैं और कुछ स्पाइसी चिली वगरा एड नहीं करने वाली हूँ तो यहाँ पर एक मैं सॉस प्रिपार कर रही हूँ जिसके लिए लिया है म अब इसी सॉस में मैं एड कर दूगी सोया सॉस को और सोया सॉस ले लूँगी मैं दो टेबल स्पून के करीब ठीके और यह जो मेजरमेंट है वह दो पैकेट वाले नूडल के लिए परफेक्ट है और इसमें अब मैं तीन टेबल स्पून शेजवान चतनी एड कर रही तो सारा कुछ रेडी हो चुका है और यह देखिए सब्जिया भी मैंने कट करके रख दी थी साइट पर सब्जिया मैंने ली है कैबज कैपसीकिम और गाजर और ओनियन ठीके आपकी मजी के साब से इसमें एड ओन या कम जादा कर सकते हो तेल ले लिया था मैंने दो टेबल तो मैंने अग एड़ किया है क्योंकि हमें जो है थोड़ा सा सौफ्ट भी चिकन में और हमें एक को जो है फॉदर चिकन के साथ भी कुक करने वाले इसलिए एक को बहुत जादा गरम तेल में नहीं डालेंगे वरना नीचे से चिपक जाएगा और काफी कड़क हो जाता है त इसको एक बार ही अच्छा सा मिक्स कर देंगे और सारी चीजे मैरिनेट करने के फाइदे यह होते हैं कि आपने बस गैस अन करना है सारी चीजे एक के बाद एक आपने गैस पे डालनी है अब इसको मैंने कवर करके रख गया था तो देखिए चिकन बिल्कुल अच्छे से हो हो जाता है तो सेम ही चीजों में मैंने अब एड किया है जिसमें चिकन और एक अल्रडी एड़ेट थे उसी पैन में मैंने एड किया सबजियों को भी जिसमें है कैपसिकम कैबिच ऑनियन और कैरेट्स क्यूंकि यह बहुत ही कलर फुल दिखेंगे और बच्चों को भी पसं सब्सक्राइब करना है करना है आक मैंने निकाल लिया था तो यह बिलकुल अच्छी थरीके से हो गया थी चिकन को बनाओ गया नूदल्स या फ्राइड राइस के लिए तो बहुत ही सॉफ्ट और जूसी चिकन बनेगा उपर से हलका सा क्रिस्पी आ जाएगा जो के हम आटा यहां पर नूडल्स अच्छे से बॉइल हो गयते हैं मैंने स्ट्रेंड करके साइड पर रख लिए हैं सेम ही पैन में मैंने गार्लिक एड किया था मैं शूट करना भूल गई तो गार्लिक इसमें एड किया है और अब मैं इसमें नूडल्स आड कर दूंगी तो जो सबसे पहले हमने ओईल में नूडल्स को अच्छा सा भून लेना है और यह भी हम मीडियम टू हाई फ्लेम पे करेंगे लो फ्लेम पे नहीं करना है नूडल्स को साटे क्योंकि वह बहुत सॉफ सॉफ से होने लगते है और काफी तूट भी जाते है और यह अल्रेडी सा हाई फ्लेम पे ही सॉटे कर लेना है तो अच्छा सा हो जाएगा तो हमने जो सॉस प्रिपेर की है वह हम इसमें एड कर देंगे और दबारा से अच्छे से मिक्स कर देंगे उपको मेरी अच्छे लगी होगी और जिनों ने भी मेरा वीडियो देका है उन सबको थैंक यू श अगर अभी तक नहीं किया है तो नूडल्स अच्छे से हो गए थे हमारे तो मैंने अभी जो हमने जो मिक्सचर हमने रेडी किया थे चिक्किन एग और सब्सक्राइब कर देंगे और बिल्कुल ही हलके हाथों से मिक्स करेंगे क्योंकि अल्रेडी सॉस वगरा डालने से नूड जो हमने लोग फ्लेम रखनी है तो मीडियम टू हाइप रखना है चाहिए फटाफट से मिक्स कर देना है और ऊपर से मिसमें एड कर देंगे कैबच और थो अनियन में साइब पर रखा था स्लाइस किया वह तो वेने इसमें एड किया है क्योंकि हलका सा अच्छी नेस और ब दिखने में भी बहुत ही खुबसूरत दिखती है आप किसी भी डिश में आइड कर दो मजब बहुत ही अच्छा उसका लुक चेंज हो जाता है तो यह बिलकुल अभी हमाई नूडल्स गरमा गरम से बनके तयार हो गए और बहुत जल्दी इसको प्लेटिंग भी कर लेंगे तो बहुत अच्छे और डिलिशियस टेस्टी से बने थे यह नूडल्स उमीद करती हूँ आप लोगों को भी रेसिपी अच्छी लगी होगी और अगर अच्छी लगी है तो इसे जरूर लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजएगा और भी अच्छी डिलिश अच्छी लगी होगी अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीज़े लाइक कीज़े वीडियो को और शेयर कीज़े दुबारा मिलते हैं ऐसी ही टेस्टी डेलिशियस रेसिपी के साथ तिल देन टेक केर बाई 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 अल्ला हाफिज